प्रियागराज की नेनी सेंट्रिल जील में जनवरी 2014 से आज इवन करवास की सजा काट रहे पूर भात्पा विधायक उधैवान करवरिया की रिहाई के बाद सपाई से बड़ा मुद्दा बना रही है प्रियागराज में पार्टी कारले में अतरॉलिया से सपाविरहक संग्राम सिंग्यादव की अगवाई में नेताओं की बैठक कर इसके लिए रन्नीती तयार की गई है बैठक में तैह हुआ है कि पार्टी से कावनून व्यवस्था और गुंडा राज के तौर परसादन में रखेगी राजिपाल के अदेश्वर प्रशाषन की तरफ से उदाभान की जेल में अच्छे आचरन और दयायाचिका समीती की सिफारिश की आधार पर उदाभान की रिहाई तो हो गई लेकिन इसे लेकर अब समाजवादी पार्टी आरपार के लड़ाई के मूड में है प्रियागराच में पार्टी के आरएले में समाजवाधी पार्टी के नेताओ और स्थानी पार्टी पादाधिकारियों की बैठक हुई जिसमें विधायक जवाहर यादव पंडित की पत्नी बीजमा यादव सहित मंडल के संगठन के सभी पदाधिकारी भी मौझूद रहे सपा विधायक संगराम सिंग यादव को इसकी जिम्मेदारी दी गई और इस तरह से रिहाई कर देना कहीं ने कहीं ऐसा लग रहा है उन्हें इस तरह से रिहा करना एक कहीं से उचित नहीं दिखाई देता है विधान सभा में बुदा उटे गई है विधान सभा में भी आप थे ही मीटिंग में हमारे राष्टी अद्धेजी कल परसों में भलब रहेंगे हम सब उनका माधरसन लेकर गए जैसा भी होगा हम इसकी लड़ाई को लड़ने का काफ रहें पैठक में टै किया गया है कि एक तरफ इस मामले को पार्टी नयाले की दहली इस तक ले जाएगी तो दूसरी तरफ विधान सभा में भी इसको प्रमुकता से उठाया जाएगा पार्टी खुद को गुंडर माफियों पर कारवाई कर पहतर कानून विस्था का दावा करने वाली योगी सरकार का परदाफाश करेगी प्रदेश के सभी जिला कारालों में इस मुद्धे पर कारेकरतां को भी प्रदर्शन के लिए सक्रिय किया जाएगा